नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम धर्म धरोहर संस्कृति में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। इस प्रोग्राम में हम हिंदू धर्म की मान्यताओं, परंपराओं, सभ्यता, संस्कृति और विशेषताओं के बारे में बातचीत करते हैं। हम आज बात करेंगे ऐसी ही हिंदू मान्यता की। वैसे तो हिंदू मान्यताएं कई हैं, जैसे कि शिवलिंग पर जल चढ़ाना, माथे पर तिलक लगाना, हाथ में मौली बांधना। आज हम बात करेंगे हाथ में मौली बांधने की। मौली बांधने की परंपरा वैदिक काल से चली आ रही है। वैसे तो यज्ञ के समय से बांधा जाता था, लेकिन फिर भी इसका और भी धार्मिक महत्व है। धर्मेंद्र जी, इसका और क्या धार्मिक महत्व है?
जी बिल्कुल वंदना जी, बड़ा ही अच्छा टॉपिक है मौली। मौली अक्सर आपने देखा होगा कि लोगों के हाथ के ऊपर बंधी होती है और मौली के बारे में कहा जाता है कि रक्षा सूत्र होता है, इससे रक्षा होती है, भगवान का जो आशीर्वाद है वो हमारे ऊपर बना रहता है। मुख्य रूप से इसे त्रिदेव का संकेत माना जाता है कि त्रिदेव हैं जो हमारे और त्रिशक्ति है उनके जो एक तरह से रक्षा के लिए रक्षा कवच होता है मौली। इसको कलावा भी कहा जाता है क्योंकि कलाई के ऊपर बांधी जाती है और वैदिक नाम इसका है उपमणिबंध। तो इसके चलते काफ़ी अहम महत्व है भारतीय संस्कृति में, भारतीय धर्म में, हिंदू धर्म में इसका काफ़ी महत्व माना जाता है। और शुरुआत की बात की जाए तो वैदिक समय से ही इसका चलन है। इसको हाथ के ऊपर बांधा जाता है, कमर के ऊपर बांधा जाता है, गले में भी डाला जाता है। इस मौली को बड़ा पावन माना जाता है इस धागे को।
वैसे इसको चंद्रमौली भी कहा जाता है क्योंकि भगवान शंकर ने चंद्रमा को सिर पे धारण किया हुआ था और मौली का अर्थ भी होता है सबसे ऊपर, यानी कि सिर, इसलिए इसे चंद्रमौली भी कहा जाता है।
जी वंदना जी, बिल्कुल शुरुआत की बात की थी, आपने पूछा था कि शुरुआत कैसे हुई, तो शुरुआत इस तरह की हुई कि जो एक असुरों के राजा थे बलि, उनको अमरता का जो वरदान देना था, अमर होने के लिए बताना था, तो उसके चलते भगवान वामन ने उनके हाथ के ऊपर रक्षा कवच बांध दिया था, रक्षा सूत्र बांध दिया था। तो इससे ही शुरुआत हुई थी। और साथ ही माँ लक्ष्मी ने भी राजा बलि के हाथ के ऊपर अपने पति की रक्षा के लिए इस धागे को बांधा था। तब से यह माना जाता है कि रक्षा होती है, इसको रक्षा कवच माना जाता है।
युद्ध के समय जब पति युद्ध करने जाते थे तो जो रानियां हुआ करती थी वो भी अपने हस्बैंड के हाथ पर मौली बांधा करती थी, उनको एक रक्षा कवच प्रदान करती थी।
हम्म।
वैसे तो मौली कच्चे सूत, धागे, इन सब की बनी होती है, तीन तार की होती है। जैसे कि ती, जब ये तीन तार की होती है तो त्रिदेव का वास इसमें माना जाता है और रंग होता है लाल, पीला, हरा। लेकिन आजकल दो रंग और प्रचलित हो गए हैं, सफ़ेद और नीला, तो वो अब पंचदेव के साथ उसे जोड़ा जाता है।
जी बिल्कुल वंदना जी, मौली कलावा इसे आ, इंसान ही धारण नहीं करता, इंसान के हाथ, कमर या गले में ही नहीं बांधी जाती। इसके और भी कई उपयोग हैं जो पूरी तरह से पवित्र माने जाते हैं। किसी पेड़ के ऊपर भी इसको बांधा जा सकता है। घर पर हम कोई नई वस्तु लेकर आते हैं तो उसके ऊपर भी इस मौली को बांध सकते हैं। साथ ही और जितने भी धार्मिक अनुष्ठान होते हैं उनमें मौली का काफ़ी महत्व माना जाता है। और साथ ही लोग मन्नत मानने जाते हैं, कई मंदिरों में जाते हैं, धार्मिक स्थलों पर जाते हैं, तो वहाँ पर मौली बांधने के बाद अपनी मन्नत मांगते हैं कि हमारी ये मन्नत पूरी होगी तो हम इसे खोलने भी आएंगे। तो उसके बाद जो श्रद्धालु हैं, जो मन्नत मांगने वाले हैं, इस मौली को खोलने भी जाते हैं।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा धर्मेंद्र जी, मन्नत पूरी होने के बाद खोलने भी जाते हैं। वैसे आपको बता दें कि मौली पुरुष और अविवाहित कन्याओं के दाएं हाथ में और विवाहित महिलाओं के बाएं हाथ में बांधी जाती है।
जी वंदना जी, बिल्कुल जिस प्रकार से आपने बता दिया है कि मौली कच्चे धागे की होती है, सूत्र की बनी होती है, तो इसी के चलते इसका काफ़ी महत्व हो जाता है। और साथ ही ये भी बता दें आपको कि मौली है जो वो तीन बार ही उसको लपेटा जाता है, तीन बार ही उसको हाथ के ऊपर घुमाया जाता है। सो अगर आप खुद इस मौली को बांधते हैं तो उससे ज़्यादा उचित होगा कि आप किसी ब्राह्मण से, किसी पंडित से इसको बंधवाएं तो ज़्यादा शुभ माना जाता है।
मौली वैसे बंधवाने का सही समय कोई त्योहार माना जा सकता है। किसी त्योहार पे बंधवाना तो वैसे ही बेहद शुभ माना जाता है, पर इसके अलावा मौली मंगलवार या शनिवार को भी बंधवाई जा सकती है। जब आप किसी पुरोहित से बंधवाते हैं मौली तो आपको मुट्ठी बंद करनी चाहिए और दूसरी बात यह कि आपका जो दूसरा हाथ है वो आपके सर पर होना चाहिए। नंगे सर कभी भी मौली नहीं बंधवानी चाहिए।
जी बिल्कुल वंदना जी, मौली बांध लेते हैं, उसके बाद उसको खोलना भी होता है। तो उसको खोलने के बाद परंपरा रही है कि या तो उसको किसी पेड़ के नीचे रखा जाता है, जो हमारे बड़े पेड़ होते हैं, बरगद है, पीपल है, उसके नीचे रख देते हैं, या फिर इसको जल में प्रवाहित किया जाता है। जल में आप इसको प्रवाह कर दें तो आ, माना जाता है कि आपके जो कष्ट कलेश थे वो भी साथ में बह चुके हैं। सो इसका कभी भी निरादर नहीं किया जाता। अक्सर लोग होता है कि कई बार ऐसे ही फेंक देते हैं, तो नहीं फेंकनी चाहिए क्योंकि बड़ा पावन धागा माना जाता है और अगर किसी के पैर लगेंगे, गलत जगह पर पहुंचेगा, कूड़े में पहुंचेगा तो उसको अशुभ माना जाता है। इसलिए इसे किसी पेड़ के नीचे रखने की परंपरा है या फिर इसे जल में प्रवाहित करने की परंपरा है।
वैज्ञानिक तौर पर देखा जाए तो इसकी इसका और भी महत्व है।
हम्म।
इसका महत्व इस तरीके से कहा जा सकता है कि इसको बांधने से आपको पॉजिटिव ऊर्जा मिलती है। इसको बांधने से शरीर के नसों पर दबाव पड़ता है, जिससे शरीर में ब्लड प्रेशर नहीं होता, हार्ट अटैक की संभावना कम हो जाती है, लकवे की संभावना कम हो जाती है। तो धार्मिक के साथ साथ इसका वैज्ञानिक महत्व भी है। अगर देखा जाए तो लोग रो, कई रोगों से ग्रस्त होते हैं। ऐसे में अगर आप मौली बांधते हैं तो आपकी नसों में रक्त संचरण ठीक रहेगा और रक्त संचरण ठीक रहा तो आपको बीमारियां वैसे ही पास नहीं आएंगी।
बिल्कुल वंदना जी, कई बार आपने देखा होगा कि किसी के कमर में दर्द रहता है, किसी की टांगों में दर्द रहता है, किसी की नाभि खिसक जाती है, तो इसके चलते ही धागा बांधा जाता है। कई आपने देखा होगा कि यह पैर के अंगूठे के ऊपर धागा बांध कर रखते हैं, एडी से ऊपर भी धागा बांधा जाता है टांग के ऊपर। सो अलग अलग प्रकार से जिस प्रकार हम एक्यूप्रेशर प्रणाली को देखते हैं तो उसके अंतर्गत ये सारा कुछ आता है कि जो हमारी नसें होती हैं अगर उनको धागा बांधा जाए तो जो सक्रिय रहती हैं और कई प्रकार के रोगों से आपका बचाव हो सकता है। सो ये वैज्ञानिक इसका महत्व भी है, इसका धार्मिक महत्व भी है, इसका आध्यात्मिक महत्व ही है। मौली काफ़ी जो हमारी प्रचलन में आई हुई, अब तो अलग अलग कलर की मौली भी लोग बांधने लग गए हैं। पहले बताया वंदना जी आपने कि तीन रंग हुआ करते थे, पांच रंग की मौली भी आती है, उसके अलावा और भी कई रंगों की मौली आती है, लोग अक्सर अपने हाथों में बांधे हुए दिखाई देते हैं।
पॉजिटिव एनर्जी के लिए मौली बांधना अच्छा रहता है, ये आप सभी मान लें। चाहे आप आध्यात्मिक से ना जुड़ें, मगर फिर भी मौली बांधने से आपको कोई नुकसान नहीं होगा। धर्मेंद्र जी, ऐसी ही और चर्चा लेकर के हम फिर से दर्शकों के सामने प्रोग्राम धर्म धरोहर संस्कृति में हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे वंदना
और मुझे धर्मेंद्र संधू को इजाज़त दीजिए।
इजाज़त दें।
धन्यवाद।